बात करने वाले हैं एक वायर बनाने वाली छोटी सी कंपनी माइक्रो कैप, जिसका शेयर है एक सौ उनतालीस करोड़ का, जिसका ओनली marketcap है। अगर उसके हम रेवेन्यू की बात करें तो 2018 में कंपनी का रेवेन्यू 124 करोड़ था, जो कि दो सौ अट्ठावन करोड़ हो चुका है अभी बढ़कर के। वहीं अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो 2018 में बयासी लाख का उसका नेट प्रॉफिट था, जो कि अभी 9 करोड़ हो चुका है। तो कंपनी की प्रॉफिट और रेवेन्यू में कंसिस्टेंसी के साथ ग्रोथ होने के साथ साथ कंपनी रिटर्न्स भी बनाकर दे रही है और कंपनी काफ़ी शानदार रिटर्न बनाकर देगी आने वाले टाइम में। यहाँ पर क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल्स तो स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रही है, साथ में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी कंपनी में ग्रोथ के साथ साथ देखने को मिल रहा है। तो गाइस यहाँ पर हम छोटे से शेयर के बारे में बात करेंगे। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल के बाद विजिट कर रहे हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहेगा। देखो गाइस, rajratan वायर भी काफ़ी अच्छा शेयर है, काफ़ी नहीं काफ़ी अच्छा शेयर है, लेकिन कुछ लोग इसको अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, मतलब बाय नहीं कर पा रहे हैं। तो उसके लिए मैं आपको छोटा सा शेयर बता रहा हूँ जिस पर आप सोच सकते हैं बाय करने की। गाइस यहाँ पर हम बात करते हैं स्टॉक के पी की, तो सेवन पॉइंट सेवन सेवन इस कंपनी का स्टॉक का पी देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी सस्ता है। और यहाँ पर हम देखें, देखो आर ओ सी और आर ओ यहाँ पर एवरेज के तौर पर ठीक देखने को मिल रहा है। और कंपनी की इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करें तो तीन सौ सैंतीस रुपये देखने को मिल रही है, जो कि इस कंपनी के करंट प्राइस से काफ़ी ज़्यादा है, जो कि अच्छी चीज़ है। इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे अगर कोई शेयर मिलता है तो वो अंडर वैल्यूड माना जाता है। और डेट की बात करें तो 85 करोड़ का डेट है, रिजर्व की बात करें तो 50 करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व भी पड़ा हुआ है। यहाँ पर अगर हम बात करें गाइस कंपनी के पास प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा 59 करोड़ का प्रमोटर्स की होल्डिंग है। कैश की बात करें तो 3.20 करोड़ का कंपनी के पास कैश भी पड़ा हुआ है। कंपनी के पास एसेट्स काफ़ी ज़्यादा है और लाइबिलिटीज़ काफ़ी कम है। आप देख सकते हो, मतलब कंपेरिजन टू एसेट्स कंपनी के पास लाइबिलिटीज़ कम है, 250 करोड़ की लाइबिलिटी है, एसेट ज़्यादा है, तो कि अच्छी अच्छी है, एसेट ज़्यादा होनी चाहिए। और कंपनी अपने एसेट से रिटर्न भी जनरेट कर पा रही है, तो सोने पर सुहागे वाली बात हो जाती है। कंपनी की सेल्स में देखो, जैसे मैं बता रहा था, ग्रोथ देखने को मिल रही है। लास्ट सेवन ईयर में लगभग तेईस परसेंट से कंपनी ने ग्रोथ किया है। कंपनी ने लास्ट फाइव ईयर से सत्तर परसेंट लगभग हम कह सकते हैं कि सी हज़ार से ग्रो किया है। कंपनी के पास डेट टू इक्विटी रेशियो थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिल रहा है, एक से ज़्यादा देखने को मिल रहा है, क्योंकि कंपनी के पास डेट थोड़ा सा ज़्यादा है। लेकिन आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि एक तो penny share है, ये बहुत ज़्यादा छोटा शेयर है। माइक्रो पेनी शेयरों में एक सौ उनतालीस करोड़ का ही तो marketcap है, तो कुछ चीज़ें हमें नेगेटिव देखने को मिल जाती हैं। लेकिन वहीं अगर हम इसको अगर पॉजिटिवली लें तो क्योंकि कंपनी के साथ में कंपनी के प्रॉफिट में और प्रॉफिट के साथ साथ सेल्स में काफ़ी अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। इसलिए देखो, किसी कंपनी के पास अगर डेट है तो क्या कंपनी ग्रोथ कर रही है, डेट होना बुरी बात नहीं है। अगर डेट है तो कंपनी के साथ साथ कंपनी डेट के साथ साथ कंपनी में प्रॉफिट में ग्रोथ होनी चाहिए, शेयर्स में ग्रोथ होनी चाहिए, तो वहाँ पर डेट की कोई रिस्क नहीं रह जाती है। अगर कंपनी के पास डेट है ऑलरेडी और कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी है तो वहाँ पर हमें कंसीडर करना पड़ता है रिस्क के लिए।
तो गाइस कंपनी तीन करोड़ का कैश भी मेंटेन करती है और यहाँ पर आप देखोगे प्रोन्स काफ़ी ज़्यादा है कंपनी के पास और कॉन्स कुछ भी नहीं है, मतलब बुराइयाँ कुछ भी नहीं है कंपनी के पास, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप देखा तो कंपनी लास्ट फाइव ईयर से सिक्सटी नाइन हम कह सकते हैं सत्तर परसेंट के सीधा से कंपनी ग्रो कर रही है। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के शेयर्स की, तो कंपनी के शेयर्स में कंसिस्टेंसी के साथ ग्रोथ देखने को मिल रही है। मार्च इक्कीस में देखा हुआ तैंतालीस करोड़ की शेयर्स थी यहाँ पे, आप देख सकते हो, जो कि मार्च बाईस में बढ़कर के उन्यासी करोड़ हो गई। जून में पचास करोड़ से सतासी करोड़, सितंबर चौंसठ से एक सौ चार करोड़, दिसंबर में तिरसठ से एक सौ तीन करोड़। तो कंपनी के शेयर्स में कंसिस्टेंसी के साथ ग्रोथ देखने को मिल रही है। इसकी वजह से कंपनी प्रॉफिट में प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है। यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में। सो इस वजह से कंपनी को नेट प्रॉफिट भी होता है, क्योंकि कंपनी की सेल्स में ग्रोथ हो रही है, इसलिए कंपनी का नेट प्रॉफिट भी बढ़ता जा रहा है। कंपनी का ईपीएस भी देख सकते हो फाइव पॉइंट एट नाइन हो चुका है, एक रुपये से बढ़ करके, ठीक है। तो इस तरीके से गाइस हमने देखा कंपनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स हमें नजर आ रहे हैं। Compounded profit growth, sales growth और सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ और सी ए जी आर भी कंपनी काफ़ी अच्छा है, आर ओ भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। बैलेंस शीट की बात कर लें, कंपनी के पास बोरोइंग बढ़ी है, लेकिन कंपनी के पास एक थोड़ा सा बोरिंग ज़्यादा है, रिजर्व कम है, इसकी वजह से हमें डेट टू इक्विटी रेशियो ज़्यादा देखने को मिल रहा था। और बोरिंग में अगर हम बात करें गाइस तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा शॉर्ट टर्म बोरिंग कंपनी के पास है उनचास करोड़ की और लॉन्ग टर्म बोरिंग है कंपनी के पास छत्तीस करोड़ की। तो इस तरीके से यहाँ पर लॉन्ग टर्म बोरोइंग भी काफ़ी ज़्यादा है और शॉर्ट टर्म बोरोइंग भी काफ़ी ज़्यादा है। तो थोड़ा सा शॉर्ट टर्म बोरोइंग कम होनी चाहिए थी, लेकिन लॉन्ग टर्म बोरोइंग यहाँ पर कम है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कंपनी प्रॉफिट प्रॉफिट मेकिंग है। इसलिए देखो किसी कंपनी के पास मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ, अगर किसी कंपनी के पास कर्जा है तो कर्जा होना बुरी बात नहीं है, तो बिजनेस है, इनके पास कर्जा होता है, लेकिन कंपनी लॉस मेकिंग नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और कंपनी का प्रोडक्ट हमेशा डिमांडेबल होना चाहिए। तो यहाँ पर गाइस बात करें तो कंपनी के marketcap एक सौ उनतालीस करोड़ का देखने को मिल रहा है आपको, और वहीं कंपनी करंट प्राइस एक सौ तैंतीस रुपये देखने को मिल रही है, जबकि कंपनी का इंट्रिंसिक वैल्यू तीन सौ सैंतीस रुपये है, आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से कंपनी का स्टॉक जो है बहुत ज़्यादा अंडर वैल्यूड देखने को मिल रहा है। कंपनी के प्रोडक्ट्स की अगर हम बात कर लें तो कंपनी कई टाइप्स के वायर बनाती है जो कि कई अलग अलग सेक्टरों में यूज होते हैं। गिक्की वायर के बारे में हम बात कर रहे हैं, अगर आपने नाम देख लिया हो तो wire nails, fasteners, fencing, fencing products, power industries के लिए भी प्रोडक्ट्स बनाती है, इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्री के लिए, जनरल इंजीनियरिंग के लिए, ठीक है। नेल्स भी बनाती है, प्लास्टिक काल्टेड नेल्स भी बनाती है, कॉमन नेल्स भी बनाती है, डी हेड नेल्स भी बनाती है, कई टाइप्स के नेल्स जो है कंपनी बनाती है। और वहीं पर अगर हम बात करें कंपनी के ढाई सौ एम्प्लॉय मेंटेन करती कंपनी और कंपनी पास नौ सौ पचानवे प्लस कस्टमर्स हैं कंपनी पास, सौ परसेंट सेटिस्फाइड कस्टमर्स हैं। कंपनी के कस्टमर जो है, क्लाइंट जो है, सौ सेटिस्फैक्शन कितना है, सेटिस्फैक्शन रेट ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। आप कोई प्रोडक्ट्स बना रहे हो, क्या प्रोडक्ट से ग्राहक संतुष्ट है? अगर नहीं है तो आप कैसा भी अच्छा प्रोडक्ट बनाओ अपने लिए, लेकिन जब तक ग्राहक सेटिस्फाइड नहीं है कुछ नहीं होने वाला आपके प्रोडक्ट्स का। तो इस तरीके से गाइस कंपनी जो है काफ़ी अच्छी है, मतलब काफ़ी अच्छे खासे प्रोडक्ट्स भी बनाती है। और यहाँ पर अगर हम बात करें कंपनी के प्रोडक्ट्स तो हमने वैसे देख ही लिए हैं, ठीक है, प्रोडक्ट्स हमने देख ही लिए हैं फिर भी। तो अब हम बात करें कंपनी के क्लाइंट्स की, तो यहाँ पर क्लाइंट्स भी दिखा रखे हैं वैसे तो कंपनी के। देखो यहाँ पर जो है, यहाँ नहीं, हम वापस देखेंगे, हम वापस देखते हैं कंपनी के क्लाइंट। देखो यहाँ पर देखेंगे कंपनी अपना प्रोडक्ट जो है कहाँ का बेचती है। तो यहाँ पर देखेंगे कंपनी जो है application in power transmission, cable conductor, general engineering and construction. देखो कंस्ट्रक्शन अपने आप में बहुत बड़ी इंजीनियरिंग है, इंडस्ट्री है, जनरल इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। Cable conductor, transmission, power transmission में भी कई तरह टाइप्स के जो वायर बनाती है वो यूज होते हैं। तो इस तरीके से एवरग्रीन प्रोडक्ट्स है, हमेशा यूज होने वाला है और छोटा सा शेयर है, ठीक है। आपने देख लिया होगा एक सौ उनतालीस करोड़ का marketcap है। गेकी वायर कंपनी जो है मैं आपको बता दूंगा गाइस, कुछ लोग परेशान हो रहे थे, सर गेकी वायर चल नहीं रहा है, कमेंट्स कर रहे थे सर गेकी वायर चल नहीं रहा है। मैंने कहा होल्ड कीजिए उसको, लेकिन I don't know आपने होल्ड किया कि नहीं। देखो जब चला शेयर ने तो एक महीने के अंदर छियालीस परसेंट का रिटर्न आगे दे दिया, ठीक है। और फाइव ईयर की बात करें तो कंपनी ने ढाई सौ परसेंट का रिटर्न आगे दिया फाइव ईयर में। अच्छा, लोग परेशान क्यों थे कि शेयर चल नहीं रहा था, जबकि मैंने कई बार बताया था कि शेयर यहाँ पर रेस्ट एंड फेस कर रहा है और नीचे जा नहीं रहा है, तो शेयर बाउंस बैक मारेगा। देखो बाउंस बैक मारा है यहाँ से। तो इस तरीके से कोई शेयर अगर चल नहीं रहा है तो आपको परेशान नहीं होना है बिल्कुल भी। हमें देखना है कि कंपनी में कोई खराबी तो नहीं है। देखो कंपनी को कोई शेयर चल नहीं रहा है ये उसकी दिक्कत नहीं है, होल्ड ही तो करना है, पैसेंस तो पैसेंस ही तो मांग रहा है शेयर, पैसेंस रखो। अगर शेयर चल नहीं रहा है वो अलग बात है, गिर रहा है और उसके साथ साथ फंडामेंटल्स भी उसके मजबूत नहीं है, सेल्स भी गिर रही है, प्रॉफिट भी गिर रही है, कर्जा बढ़ता जा रहा है, बेच के निकल रहे हैं सब लोग, वहाँ पर सोचने वाली बात होती है। प्रोडक्ट्स कंपनी का हमेशा से डिमांडेबल था, सेल्स बढ़ रही थी, ग्रोथ बढ़ रही थी, प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट सब बढ़ रहा था, तो दिक्कत नहीं थी। हमें केवल ये केवल दिया है पैसेंस मांग रहा था और पैसेंस जिन्होंने दिखाया वहाँ से आप देखो पैसा बना रहे हैं। तो यहाँ से इस तरीके से हम कह सकते हैं गाइस कि पैसेंस रखोगे तो पैसा बनेगा और ज़रूर बनेगा, ठीक है। तो जिसके पास भी शेयर है आप इसको कंसिस्टेंसी के साथ होल्ड भी कर सकते हैं। जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं बाय भी कर सकते हैं, अंडरवैल्यूड शेयर है, लेकिन बाय करने से पहले एक बार अपने लेवल पर रिसर्च जरूर कर लें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह भी ले लें, तभी बाय करें। ब्लाइंडली बिलीव किसी पर नहीं करना है, अपना पैसा है अच्छे से लगाना है, अपने ऊपर भी रिसर्च करनी है, ठीक है। और लोन लेकर के इन्वेस्टमेंट कभी नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा लगा लो, हर महीने शिफ्ट कर लो, लेकिन लोन लेके इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, क्योंकि कई बार शेयर मार्केट जो है सालों तक नहीं चलता है, या फिर जो शेयर में आपने पैसा लगा रखा है वो शेयर सालों तक नहीं चलते हैं, तो वहाँ पर आप, अ, मुसीबत में फंस सकते हो। सो वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट्स करके जरूर बताइएगा किसके पास कितने शेयर है, किस टाइप है, ताकि कुछ डिस्कस भी हो जाएगा। Thank you for watching guys and subscribe now.